असलाम आने कुम आपरिवन नॉवेल की दुनिया में आप सब का वेलकम है आज को नॉवेल नेम है मुझे आजमाने बाले, मुझे आजमा के रोए बाई जारिया लेट्स स्टार्ट एड शाम के साय शाम के साय गहरे होते जा रहे थे और परिंदे अपने अपने नशीमों की तरफ रवा दावा थे आसमान पर चार सू लाली बिक्री हुई थी जो शाम के उदास मनजर को और भी हसीन और परकेफ बना रही थी और इस हसीन तरीन मनजर के दौरान वसीव अजीज वहत आलिशान हवेली अपनी पुरी मजबुत आवटाप से अपनी जगह पे खड़ी थी और इसकी सीहा गाड़ी हवेली के रास्ते पर गमजान थी इसकी गाड़ी के पीछे लातादत गाड़िया थी जिसमें गाड़्स थी और इसके महाफिस थे गाड़ी हवेली के वस्त में आकर रुकी तो जल्दी से एक गाड़ी की अगली विसीट का गेट खुला और अपने मखरूराना अंदास में काड़ी से नीचे उतरा भरपूर कदो कामा ब्राउन बाल परजल ब्राउन आखे जिन पर काले चश्मे ने पहरा डाला हुआ था गोरी रंगज जिन में सुर्खी नुमाया थी कंदो पर शार डाले मखरूराना अंदास में भीचे हुए होटो के साथ वो मुकमल किसी रियासत का शहजादा लग रहा था बलकि ये कहना गलत ना होता कि वो शहजादा ही तो था अपने मकसूस अंदास में चलता हुआ वो हवेली के अंदरोनी हिस्से की जानी बढ़ गया था बीजान जो की दीवान पर बर्जमान थी वो इनकी जानी बाया और सलाम करता है उनके सामने बैड़ गया बीजानने से खुद में समूलिया और अपनी बेताशा खुशी का इजहार करते हुए इसके माते को चूम कर इसका हाल हवाल दर्याफ किया और कहने लगी पुत्तर तो तो शहर जांके भूली गया ना कोई हाल ना है वाल दो दिन तब्यत बड़ी उदास थी तो ने एक फोन करके अपनी खहरीत बतानी भी जरूरी नहीं समझी वो जानता था कि शायद मसरूफियत की वज़े से वो हवेली फोन ना कर सका और बीजान इसे खफा हो गए और वही हुआ था इसने इनके इस गले में बाहे डालकर इन्हें पल भर में मना लिया और इसे प्यार करते हुए मुस्कुरा दी जभी इसको हवेली की गैर मामुली खामोशी महसूस हुई यूही है इतने लोगों का मजुमूम होते हुए भी आज इतनी खामोशी क्यों थी इसने बीजान से पूछा बीजान सारे लोग का कहीं गए हैं वे बीजाने का हाँ बेटा सरसंगा की सालगिरा थी तो सब महीं गए हुए हैं तो तो जानता है मेरे घुटनों के दर्द का इस वज़े से मैं नहीं चाहसे की लेकिन अब तो इनकी वापसी का वक्त हो रहा है सुबा की गए हुए हैं सब जरसंगा जरसंगा इसकी फुप्पू की बेटी थी फुप्पू की शादी भी खानदान में यहीं थी जिसकी विचे हुएली की रहुने की कभी कबर और भी अरुच पर होती थी वो गहरी सांस लेता हुआ वी जान से इजाज़त लेकर आराम की कर्स से अपनी कमरी के जानी बढ़ गया अबास खान, बकाथ खान, पैरम खान, शहवास खान चार भाई थे और इनकी तीन बहन थी जिनका नाम मरीम, जैनब, आसमा थी इन तमाम बहन भाईों की शादिया खानदान में ही हुए थी क्योंकि इनके घर खानदान से बहर शादिय करने का रिबाज नहीं था अबास खान के तेन बेटे थे सालिक हैदर खान जो अपने मुक्तलिफ अंदोस्त अतवार की वज़े से पूरे खानदान में स्टोन मैंन के खताब से मशूर था दो बेटे मास खान और यूसफ खान और एक बेटी जिसका नाम अलिजे था वकास खान के दो बेटे थे अश्यरव इबराहिम थे और इन की तीन बेटे थी निम्रा, मदिया, जोनिया जोनिया का निकाह मास के साथ हुआ था जो बच्पन में तैप बजियर था पेरम खान के चार बेटे थे शाजिल, इसा, दुआ, लाइबा इसी तरह शहबास खान के भी चार बेटे थे जाइगिम, फवाद, हमजा, शहजेब और एक बेटी पलोशा थी लड़कों में कुछ बैरुन मुलके पड़ाई की गर्ज से कयाम पजिर थे और कुछ यहीं थे और लड़कियों को हवेली में ही रहकर पढ़ने की इजाज़त थी कहीं भार जाने की नहीं गर्मी अपने उरुच पर थी और वो सुस्त रोई से चलती बस स्टॉप पर आकर रुख गई अरिशा ने इसकी गैर मामुली खामशी नोट की और इसी वज़े पूछती वो टाल गई लेकिन फिकर की लकीरे इसके चेहरे में नमाया थी अर्शिया के कई बार पूछने पर इसने बिलाखिर इतना बता ही दिया बस यार बाबा की तबियत बहुत खराब है और इनके इलाज के लिए पहुत पैसे दरकार है मैं करू तो क्या करू तुम तो जानती हो हमारे हालत का अमी भी परिशान है मेरी पढ़ाई का खर्च पहले ही बहुत है अब बाबा की बिमारे ने इन्हें तोड़ दिया है वो भी सिलाई करती हैं लेकिन इससे कितना होगा क्या होगा वो बहुत ही अबसर्दा थी अरशियाने से तसलिय देते हुए कहा तुम फिकर ना करो लो तुम फिकर ना करो फिकर ना करो अर लो ठीक हो जाएंगे अला हसाब भेतर करेगा वो तसलियाम अन्दाष में मुस्कुराही तो भी उसे देखकर हलका सा मस्कुराई लेकिन दर हकीकत वो बहुत अद्धास थी वो सोकर उठी तो घड़ी की सुईया साड़े नो बजा रही थी वो उठा और फ्रेश होकर नीचे की हिस्से की तरफ आया नासिर बाबा ने से देखकर मौदब अंदाज में सलाम किया इसने जवाब देते हुए इन से नाश्टे का कहा और साथ ही अम्मी के कमरे की चानी पा गया वो इसे देखकर नहाल हो गई और दीवान राज से इसे चुमा और वो भी इने इतनी दिनों बात देकर बहुत खुश हुई उन्होंने कहा बेटा तो सो गया था रात को हम लेट आये थे तो बता कैसा है मेरा बच्चा कितना कमजूर हो गया है इसने हसते हुए का ऐसा कुछ रही है अम्मी आपका प्यार है ये बस जब भी वहम का शिकार हो रही है इसने इने प्यार करते हुए का बेटा तुमारे बाबा और यूसुफ भी तेरा पूछ रहे थे पहले नाश्टा कर ले फिर इनसे मुलाकात कर ले वो जानता था बाबा की जान भी इनने इतनी गफी का इजहार करेंगे और इसकी लाब भरभाही का शिकवा भी और एसा ही होता था वो हस हस का सबके सवालों का जवाब दे रहा था आज सबको हैरत हो रही थी कि अतनी खुष्कबार मोड में क्यों है वगर ना इसका मोड हम वाव वक्त ऐसा होता कि सब इसके सामने जू करने से भी खौफ कहाते थे वो घर आई तो घर की हौलना खामोशी ने इसका इस तकवाल किया वो उदासी कैफित में चलती अम्मी और बाबा के मुश्टरी का कमरे की जानी बढ़ गए और अंदर दाकिल हुई तो देखा कि बाबा पलंग पर लेटे हुए था और अमीन के पाओ दबा ली थी और इसने आईस्ता आवाज में सलाम करते हुए बाबा को तबियत पूछा तो अमीने कहा बहतर है बस जरा पाओं में तकलीफ है इसने दिल ही दिल में खुदा का शुकर अदा किया क्योंकि पिछले दो रोज से बाबा की तबियत खराब थी लेकिन आज वो कदरे बहतर लग रहे थे वो चेंज करने की गर्से अपने कमरे में चले गई तकरीबन एक हफ़ते के बाद आज वो शहर वापस जा रहा था वो बहन भाईयों में तीसरे नमबर पर था जबकि दूसरे पर यूसुफ और पहले माज थे माज था और सबसे चोटी अलेज़े थी आज कल हवेली में माज और जौनिया की शादी की बाद चल रही थी निकाह तो बच्पन में हो गया था लेकिन अबी जान और दादा जान को अपने बागे अर्मान भी पुरे करने थे जौनिया की शादी इस हवेली की पहली शादी थी इसलिए सबी परजोश थे रुकसती की तैयारा जोर पकड़ने लगी वो गाड़ी में आकर बैठा तो ड्राइवर के गाड़ी आगे बढ़ा दी इसका क्याम शहर में बने अपने फार्म हाउस में होता था वो वहीं से तालिम हासिल करने की साथ साथ सियासी कामों में भी मसरूफ होता था गाउं में तो सर गे वो पंचायत का काम बाबा खान वो दादा खान ही ने देखते थे बहुत लंबा और ठका देने वाला सफर था जब शहर पहुंचा तो शाम हो चुकी थी फारम हास पर पहुंचके सबसे पहले इसने अपने ids जग्री दोस्स अदराना को फोन करके अपनी आने की इतला दी और फिर जो तो समेट बैट पर गिर गया हवेली फोन करके अपने खैरियत से पहुंचनी इतला दी बाद में बैट पर धस्ते हुए नीन की बादियों में उतर गया तमाम तैयारी मुकमल हो चुकी थी और लाखिर वो दिन आही पहुंचा युनिवर्सिटी में आज फंक्शन था जिसमें जाने के लिए वो तयार थी हाला कि बाबा की तप्रियत तो अब भी बहतर थी फिर भी इसका दिल चाहरा था कि वो दो रोज की छुटी ले ले लेकिन अमीने से हर तरह ममकिन हर तरह से मुतमईन करते हुए से अरशिया के साथ जाने पर आमदा कर ही लिया इसने से फंक्शन के किसी भी प्रोग्राम में हिस्सा नहीं लिया था हाला कि वो एक जहीन स्टूडन्स थी लेकिन वो आज़कल जिस सदमाती कैफे से दो चार थी इसके लिए इन तफरीक को युही सवाल ही नहीं पैदा होता था अरशिया के वुसाथ वो युनीकी गेट के अंदर दाखिल हुई तो इसके कान में पीछे से एक लड़की के आवास टकराई वो शायद अपनी दोस्ते मुखातिब थी वो सुना है आज के फंक्शन में कोई बहुत ही खास मेमान अपने हाजरी देने वाले हैं और सुनने में ये भी आया है कि वो एक फेवरडल सिस्टम से ब्लॉंग करता है बला कर हैंड सम्द हैं आज तो मज़ा ही आ जाएगा सोहा ने सोचने लगी कि लड़किया पढ़ने की बहाने अपनी दिली तसकीन को पुरा करने आती है ऐसी लड़कियों से सक्त चिर थी यही वज़ा थी कि इसकी एक ही दोस्ती और बिलकुल ही इसकी मिज़ाश की थी दस बज़े के करीब फंक्शन स्टार्ट वार वो एक कोने में खड़ी अरशिया से बात करती हुई इन रौनोकों उसे भी लुट अंदोस हो रही थी अरशिया अरशिया और इसके हाथ में कैन का डबा था जो कैंटिन से लाई ही थी जब ही इसकी नज़स सामने उठी कर रहा था और अपने अंदर इतनी जजबातियत रखता था कि एक लम्हे के लिए सोहा मुराद की नज़री भी जिससे ठटक कर इसकी जिम सी गई थी दूसरे ही पल वो सामने से नज़रे हटा गई फिर वो फयास सर के हमरा कदम बढ़ाता इस स्टेज की जानिब चला गया लड़कियों में जैसे हलचल मच गई थी जो लड़किया जार बेजारी और सुस्ती के आलम में थी इन में भी जान आ गई थी वो जब तक बैठा रहा एक बार भी इसने इसके चेहरे पे मुस्कुराहट नहीं देगी सरफ़याज ने मुसाफ़ा भी इसने हल्की सी रिसमी मुस्कुराहट के साथ ही किया था शायद ये संजीत की की तबियत के खास एहम हिस्सा थी इसकी शानदार परसनलाइटी में एक अजीब सी मगरूराना ज़लक दिखाई दे रही थी वो तमस्कुराना अंदास में मसकुराती इस सर जटक गई इसके ख़यल में फेवर्डल सिस्टम के बारे में अच्छी नहीं थे अब तक इसने फेवर्डल सिस्टम के बारे में जितना सुना था जालिम सफाक, दिल और बेरहेमी सुना था फंक्शन का एक्तिदाम हुआ और वो जैसे ही बाहरी गेट के तरफ मुड़ी किसी शेय से बुरी तरह से टकरा गए थी इसके आँखों के सामने अंधेरा च्छा गया था क्यों टकर बहुत सकती जब वो कुछ देर बाद समली और नजरे उठी तो सामने सालिक हैदर खान खड़ा था वो बेक्तियार पीछे हड़ गई तो वो इसकी कलाईयों को अपनी गृफ्ट में लेते वे गर्रा कर कहा हेलो देख कर चलानी आता तो में जान बुचकर टकराई हो इसने अपनी कलाई छुडानी की कोशिश की लेकिन वो गैज औ गजब की तस्वीर बना खड़ा था और फिर इसी अंदाज में बुला कुछ पूचा है मैंने अगर नहीं बता सकती तो माफी मांगो उसने जटके से कलाई इसकी मजबूत गिरफ से छुडानते हुए जिद्धिया अंदाज में कहा माफी वो क्यो गलती तुमारी है तुम मांगो मैं मर जाओंगी लेकिन माफी नहीं मांगोंगी वो इसे कुछ देर देखता रहा फिर तंजया अंदाज में इस पर हसा और बुला तुम जानती हो मैं कौन हूँ सोहा मुराद ने फॉरण से नहीं में जवाब दिया मैं तुमें नहीं जानती हूँ नहीं जानने में कोई दिल्चसपी नहीं है तुम जो भी हो X Y Z मेरा कोई लेना देना नहीं है हटो मेरे सरास्ते से तुम जैसे रही जादों को काम लोगों को सिर्फ धंकाना और नीचा दिखाना लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करूँगी मैं माफ़ी नहीं मंगगूगी समझे तुम वो गुस्टे से लग चबा चबा कर बुनी एक बार पिर इसकी कलाई को अपने मजबूत हाथ में पूरी तरह मरोड़ते हुए उसने गर्राते हुए का माफ़ी तो तुम्हारा बाप भी मानी का तुम मुझ ही जानती नहीं हो तुमने बहुत बड़ी गिल्ती कि हैं मुझसे जबान दराजी करके मैं जबान खीच कर ल तमाशा देख फिर लग गई थी इसकी गार्ड दोड़ के आगे बढ़े लेकिन इसने हाथ की इशारे सो रोग दिया बाद में अपनी बे तहाशा सुर काके इसकी आंक की इसकी आंकों में डाल कर गोया शेर की मानन गर्रा कर कहा तुमने जो गल्ती की है सो खामयाजित तमा अमर तम्हें भुगतना पड़ेंगा जिस्ट बेट एंड बोच ओकी यह कहते हैं वह जटके से मुड़ा और अपनी गाड़ी में जा पैठा इसके बरक्स वह सर जटक कर रह गई देखते ही देखते गाड़ी धूल उड़ाती नजरों से ओजल हो गई सर फायास इतलाप पा सबकी नजर इस पर थी दबी दबी साल कोशियां भी जारी थी इन में ऐसे कुछ अब ऐसे भी थी जिनको असल मामली की खबर तक तो ना हो सकी थी और ऐसे भी थे जिन्होंने सब कुछ देखा था लेकिन दर है कि सोहा मुरात को रती बर परवा नहीं थी इसके ख्याल में य एक खबर थी वो अफिस में दाखिल हुई तो सर फ़यास को बेहद गुसे में अपना मुंतजर पाया सर फ़यास दोनों हतेली हैं पेशानी पर टिकाए मुस्ल टिकाए परिशान हाल में बैठे थे आहट पर सीधे होते हुए इसकी जानिब नज़रे कि और इसे बैठने का इशारा किया और अरशिया के साथ खासी सुस्त रोई से रखी चैर पर बैठ गई उन्होंने चलना में इसकी कड़ी नज़रों से घुरते हुए गोया गर्राते हुए पुझा मैं सोहा क्या मैं पूसरता हूँ आपकी होश वो हवास सलामत है सोहा ने जरा की जरा नज़रे उठाकर खासे तहमिल से जवाब दिया सर गलती मेरी नहीं थी सर फयाद ने आप लूचका कर दोबारा स गुस्से में पूचा सर बत्तमीजी मैंने नहीं मिस्टर ने की है सोहा ने जुकते हुए सर के साथ जवाब दिया सर फयाद ने गोया इसे तहमी अंदाज में वाबर करवाया अगर आपके साथ आगे कुछ बुरा हुआ तो मैं पहले ही क्लेर कर देतना चाहता हूँ कि इसक जिम्हतारा आप खुद होगी और एक बात अगर ऐसी कोई भी बात हुई तो आपको इसी रोजग यूनिवरसिटी से खारच कर दिया जाएगा अब आप जा सकती हैं उन्होंने चलन हमें में बात खतम कर दी और जाने का इशारा कर दिया वो अरीशा के साथ मरे मरे कदमों स दूसरी आ जाती है मेरी जिन्दगी में वो कमीना है कौन जिससे सर इसकदर आहमयत दे रहे हैं वो बेजारी और गुसे में बोली मैं खुद भी सोच रही हूं तो मैं जैसे शक्स के हाथ साथ मुन नहीं लगना चाहिए था खामुशी से पीछे हट जाना जाती ना अब पत सर की बातों पे थोड़ा परिशान हो गुईं वगर सच को हम तो मुझे इस पागल इंसान की कोई फिकर नहीं हमम नाक चड़ाते हैं में पुरी अरिशा इसके तरफ देखकर ठहर ठहर करगा propose सर को कहीं कहीं न कहीं तुम्हें भी अंदाजा हैं वो कुछ भी कर सकता हैं इस इसका दिमाग इसकदर सिलग रहा, त चाहए TRAGA ता, दुनिया की हर शेह को आग लगा ते, सिलगते हुई दिमाग के साथ इसने सिग्रेट सिलगाई और कश लेने लगा, सिग्रेट कुछ़ खतμ करके, इसने दूसरी सिलगाई, और इंटर कॉम के जरिये गार्ड को अंदर आने का हुकम नानमा जारी किया गार्ड इजाज़त लेकर अंदर दाखिल अधस ने सिगरेट पैरो तले मसल करस की जानिब अपनी रसुर को आखे उठा कर देखा और कहा इस लड़की के मुझे A to Z information चाहिए दो दिन के अंदर दो दिन मतलब दो दिन अब जा सकते हो गार्ड सर को इशारे में लाते हुए बाहर निकल गया और वो सिलकते हुए दिमाग के साथ बैट पर वापस ढह गया वो यूनी की गैट से निकली तो इपने चेहरे पर किसी की नजरों की तप्पिश महसूस हुए इसने तराफ में देखा तो इसे कोई नजर नहीं आया वो अपने वहम समझ कर सज़टक तेवे बैन की जानिब चल आई आज और शिया इसके साथ नहीं थी किसी बज़े से इसने चुटी नहीं थी वो केली आज ही ही जी भर के बोर हुई थी वो घर की गेट पर उत्री तो जैसी ही गेट कोलने के लिए हाथ पढ़ाया फिर इसी हैसास ने इसने घेल लिया इसने पुछे मुड़कर चारों तरफ नज़रे दोड़ाई तो ये कायक इसकी नज़र इसकी कुछ फासले पर नीम के दरख के नीचे खड़े दो मोटे शक्स पर पड़ी थी वो काले लिबास में थे और अपनी लाल आखे इस पर गाड़े खड़े थे एक अजीब सा डर इसे अपने शिकंजे में जिकरने लगा वो जल्दी से गेट खोड़कर अंदर दाखिल होई और अंदर से गेट लोग कर दिया वो तमाम रात एक पल की नीच नहीं सो सका इसका दिमाग इसका दर मावफ हो रहा था कि इसकी किसी भी बात करने का दिल भी नहीं चाहा अधनान की कई कॉल पर भी इसने कोई रिस्पॉंस नहीं दिया हवेली से भी बेजान की कॉल अलग अबमी की कॉल अलग बाबाजान की अलग लेकिन इसने किसी से भी बात नहीं की फोन भी बच बच कर चुप हो गया था इसे मालम था बस सब परेशान हो रहे होंगे नाश्टा करके इसने कॉल बैक का सूचा आज इसका योनी जाने का कोई रादा नहीं था दूसरे रोज भी वो कॉलेश के लिए अके लिए रवाना हुई आज भी अरिशिया इसके साथ नहीं थी वो अम्मी को खुदा हफिस करती हुई तेज तेज कदमों से चलती ही वैन में जाकर बैट गए बैटने के बाद जैसे वो सीधी होने को मड़ी इसके आँके फटी की फटी रे गए वही दोनों आदमी जो कलसे से घूर रहते वो वैन की सीट पर बरजुमान थे आगे शायर ड्राइवर बैटा हुआ था इससे पहले कुछ समझती इसने एक निरुमाल इसके नाक पर रख डाला इसके बाहर इसका जहन अंदेरे में डूब गया उसकी आँक खुली तो इसने खुद को एक वसीव अरजी कमरे में पाया वो बैट पर बैटी हुई थी कुछ देर वो खाली-खाली नजरों से छट को घूरती रही फिर यकायक जैसे होश में आ गई इससे अब समझ में आ रहा था कि वो किड्नैप हुई है लेकिन कौन करेगा इसे ऐसा वो और क्यों इसका जहन इस वक्त काम नहीं कर रहा था वो डरती हुई दर्वाजे की जानी पाई और इसे पीड डाला मगर दर्वाजा लॉक था वो जोर जोर से रोने लगी प्लीज दर्वाजा खोलो कौन हो तुम मुझे क्यों किड्नैप किया है दर्वाजा खोलो प्लीज इसकी आहा पुकार को वहाँ शायद सुनने वाला कोई नहीं था वो ठकी हारी अंदास में वही दर्वाजे से टेक लगा कर बैट गई गई और बे आवाज रोनी लगी वो एक शांदार कमरा था जिसकी एक एक शेख घर के मालिक की नपास जलका रही थी वो लड़जरते कदमों के साथ चलते हुए खिड़की में आकर खड़ी होगी जहां से पीछे लॉन का मनज़त साफ तोर पर दिखाई दे रहा था बड़ा सा स्विमिंग पूल और इसके तराफ में सफेद दूद्यान रंगत के कबूतर लॉन की खुबसूरती में बेहत इजाफे का सबब बन रहे थे वो कुछ देर ही खड़ी रही जैसी ही पलटने के लिए रुक मोड़ा तो इसे दर्वाजा का लॉक खुलने की आवाज है और अंदर आने वाले दरास कद वो कामच शक्स को कमरे की नीम रोशने की वज़े से साफ नहीं देख सकी वो इसके पास आकर खड़ा हुआ इसने सरसराती आवाज में पुछा कौन हो तुम इसने एक फलक शुगाफ कहे कहे की आवाज सुनाई दी तुमारी आदाश इतनी गज़री है कि तुम मुझ जैसे हीरे को भूल गई हैरत है सुभा का दिमाख होया जहमाका हुआ इस वक कंबरा रोशनी में नहा गया और अब खुली आँखों से सामने खड़े शक्स को देख सकती थी वो फटी फटी आँखों से इसकी जानिब देख रही थी जिसके चहर पे फत्य के जोर के आसार वो साफ नजर आ रहे थे वो एस्तजाया नजरों से इसकी जानिब देख रहा था नफरत इसकी आँखों में साफ नजर आ रही थी पहचाना मुझे कि अपना तारिफ भी अपने अंदाज में करानबाना पड़ेगा वो गर्राते हुए इसके कानों से कंदों से पकड़कर जुनजोरते हुए बोला सोहा मुरात को इस वक्त अंदाजा हो रहा था कि जिस गलती को इसने धूल में उड़ाना चाहा था आज वो एक गलती एक भैनक रूप में इसके सामने खड़ी है तुम्हे क्या कहा था मैंने मुझसे पंगा लेकर तुम अच्छा नहीं किया अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि मुझसे पत्तमीजी करने का क्या अंजाम होता है तुम्हारे जिन्दगी जहन्न बन के जाएगी आज के तारिक से इस दिन बहुत अकड रही थी ना तु माफी नहीं मांगोगी और एक बार सोर से हसा और मजाक उड़ाने बाले अंदाज में बोला अब तुम रोज माफी मागोगी तो ना तुम्हें माफी मिलेगी और ना रहाई आई समझे इसके दोनों गालों का अपने मजबूत हाथों से जकरते वे कहा जटका इतनी शदित था कि वो दोबारा बेहोश होकर इसके बाहों में जुल गई सालिक ने एक नफरत भरी नजर इसकी खुबसूर सरापे पर डाली और एक बैट पर पटक कर दर्वासा लॉक करके अपने रूम की तरफ बढ़ गया आज वो बहुत परसुकून नीज सोने वाला था इसका मिशन जो पुरा हो गया था जारी है पढ़कर बताएए सौरी कैसा लगा आपको यह जरूर मुझे बताएगा और लाइक किर जीए और कमेंट्स कीजिए सस्क्राइब कीजिएगा यह मेरा नियू चैनल है और आपको किस तरह से लग रहा है और कैसे कैसे आपको स्टोरी सुनना आपको पसंद है जो भी है आपकी पसंद आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं और मैं इंशालला कोशिश करते रहूंगी कि मैं आपकी जो रिक्वेस्ट है उसको मैं पूरा कर सकूँ तो थैंक्स आप लोगों सुनने आप लोगों ने मुझे सुना अगर कोई गलती हुई हो तो सौरे और तेला आफिस असलाम आने कुम आपरिवन नॉवेल की दुनिया में आप सब का वैलकम है आज को नॉवेल नेम है